एक गाना में आउर करूंगा अभी रिलिज नहीं हुआ है मैं आज चाहता हूँ कि यूटूब से पहले आप सब के बीच में उसको रिलिज कर दो कि जाहाए करेजा जाता रूता जाहा ये और मेरे बड़े भीया पुमा संकर भीया के भाई और हमारे बड़े भाई रमेश भीया अगर कहीं भी हो तो इधर आई अगर वो राम है तो आप लगों है आप लोगों का प्यार और आप लोग का सनी है जो कलकारू के प्रती और अपने जंता के प्रती रहता है ये सने सच में ये नहीं कि मैं यहां आया हूँ इसलिए बोल रहा हूँ जो मुझे अच्छा लगता है मैं बोलता हूँ आप लोगों को पता है कि हम बोल लेकर चलते कतना भी बाद में रही ले ये सच्चाई है मैंने बहुत सारे नेताओं का कारिकरम किया है लेकिन नेताओं का किया है छेत्र का बेटा का नहीं किया है बस एक ही बार छेत्र का बेटा का किया था आज से पांच साथ साल पहले जब मैं और अभी की संजी आये थे और उस सुम आउसर पे मुझे आज तो खर की साधी है हमारे मैं तो अब रमेश भी हमारे बड़े भाई है कुमा शेंकर भी या बड़े भाई हैं तो भतीजे हो हमार अईसर नईखे जे अपना भतीजा के साधी में इतना फंसन हम देखाता नहीं जब इस जवार की उन तीन सो एकावन लड़कियों की साधी हो रही थी तो ऐसा ही भब या स्वादत था तो यह अपने और आप लोगों में कोई फर्क नहीं समझते हैं ऐसा ही तो बेटा चाहिए आप जैसे लोगों को महराज मुख मंतरी बरना चाहिए इस जिंदगी में अगर राजनीती का मतलब पैसा कमाना है तो राजनीती नहीं करना चाहिए उद्दे से आपका रहना चाहिए एक सब्द बोल रहा हूं साइद ये कड़वा है पैसा यहां जो कमाओगे यही खर्चा होगा वहां खर्चा करने के लिए उपकार करना पड़ता है और आप दोनों भाई यहां जो कमाए तो कमाए लिए कि वहां के लिए आप लोग पैसा पर जमा कर रही यह संबसे बड़ी बात है, वहां क्या खर्चा होगा उसके लिए काम करिए, नहीं तो देखिए, यहां कोई किसी का नहीं है, बेटा पतोह की हो जाएगी, बेटी दमाद की हो जाएगी, सरीर समसान का हो जाएगा, और जिंद्गी मौत की हो जाएगी, यही चाहिए और धान के तनों धान धान खरत रहा लास्ट में नीधान लिखा जाए है यह जिन्दगी है दो लोगों को कभी नहीं भूलना चाहिए जो मा आपको दुनिया में लाई है और जो एक बीबी पूरी दुनिया छोड़के आपके लिए आई है इस दो लोगों को हमेशा यादर के लभी विया और दिल से पढ़ना ऐसे लोगों का पैर चुने का मंदर था आप दोनों भाईयों का एक मिशाल है जिन्दगी में अगर कुछ मांगना होगा तो मैं धरती पे जब आऊंगा आप ही दोनों को मांगूँगा कि आप जैसे लोग इस धरती पे रहना बह अगर का इसे ही खुशनुमा जिन्दगी रखे थोड़ा सो साइड हो जाएंगे तो मैं लोगों को देख भाईया बेंजी बन हुए है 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 कि टूट गए लो अब जान बाचल वा तौनों तूरिये देवालो एबिनोथ ओकरा उपर जोई बता तरह के खोजे में टाइम लगी हम निके ओसे तनियों उपर वहले तो उपरे उपर निकोल जुगो तो दूलहे का सहरा शुहाना लगता है दूलहन का तो दिल दिवाला लगता है पल भर में कैसे बदलते है रिस्ते क्या हो सिपल भर में कैसे बदलते है रिस्ते हरी अपना तो दिखों बेगाना लगता है दूलहे का सहरा सुहाना लगता है दूलहन का तो दिवाला लगता है जपना चुवहान जी भी आई है निभू खर बूजा वाली उक्रक बोला ली पका पका बोला ली एगो गाना के बाद माही मनीशा जी के साथ गाना कर लेता हूं माही मनीशा बाबू आप लोग आजाओ एक बार आजए मंच पे माही मनीशा जी तो भी कोई दीकत नहीं है जिन्दगी में मैंने पाया क्या है एक भैस सराने वाला लड़का आज आप लोगों के सामने आपके दिल का राजा बनके बैठा इससे बड़ी पुलबदी क्या हो सकती है क्योंकि मैंने अपने जीवन को करीब से देखा आप जब बड़े बन जाते हो ना भीया तो आप अगर कुटना भी मेहनत करो वो मेहनत दुनिया नहीं देख पाती है आप जब छोटे से बड़े होते होना तो वो जो रास्ते की जर्णी है वो ही दुनिया को याद रहती है खेसारी उस समय से जादा आज मेहनत करता है लेकि दुनिया को वो याद नहीं है लेकि दुनिया को खेसारी को लीटी बेशना याद है तो जिन्दिगी में कोई भी चीज रमेश विया हमारे सियो साहिब बुला रहे हैं पिलिज आप एक बार आजाईए तो जिन्दिगी में कभी भी न लोग कहते हैं न कि फलानमा अमीर हो गई अमीर बनना सबसे बड़ी दुरुपा के है तो जब हम गरीब रहेंगे तभी ये सपना देख पाएंगे अब खेसारी का बेटा क्या सपना देखेगा उसके पास गाड़ी भी है सब कुछ है तो वो नसीब वाला नहीं है उसका दुरभा गया जो खेसारी का बेटा बनके पैदा हो गया अगर वो भी मंगरु यादो का बेटा पैदा हुआ होता ना तो आज खेसारी जैसा बन जाता तो जिन्दिगी में हमेशा याद रखिए गरीबी पए नहीं है मेहनत करिएगा तो आपसे बड़ा अमीर इस धर्थी पे कोई नहीं हो सकता है तो जिन्दिगी का दस्तूर है गरीबी पए नहीं है गरीबी को अमीरी में बदलना आना चाहिए आपको नहीं तो एक लीटी बेचने वाला लड़का एक गुड़ू रंगिला जैसे कलकार के घर में जाडू पोछा करने वाला लड़का आज आपको बीच में खड़ा है दिल कराजा बनके इससे बड़ी पुलब्दी नहीं हो सकती तो मैं हमेशा कोशिस करता हूँ कि भगवान अगले जैनम भीप बनाना तो मुझे अमीर नहीं बनाना गरीब पैदा करना किसी जोपड़ी में पैदा करना कि महल बनाने की छमता के सारी बनाएगा तो यह रखना हमेशा याद काजल जी एक पर आएंगी क्या आप